दोस्तों, आज भारत सॉफ्ट पावर से ग्लोबल पावर बनने की ओर लगातार आगे बढ़ रहा है। इसके लिए नए नए हथियार लगातार डेवलप किए जा रहे हैं। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल से लेकर इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जो कि सबमरीन लॉन्च होगी, वहां तक हम लोग डेवलप कर चुके हैं। जमाने भर के ऐसे हथियार जो कि आपको क्षेत्रीय पावर से ग्लोबल पावर बनाते हैं, ये सारे हथियार भारत के वैज्ञानिकों ने अपनी खुद की मेहनत से अर्जित कर लिए हैं। लेकिन दोस्तों, कहीं ना कहीं हम लोग दो हथियारों की वजह से अभी तक पिछड़े हुए हैं। एक तो है फाइटर जेट में लगने वाला इंजन और दूसरा है SSN यानी न्यूक्लियर अटैक सबमरीन, जो कि भारत की सबसे बड़ी प्राथमिकताएं हैं, लेकिन दोनों ही हमारे पास इस समय मौजूद नहीं है। अगर बात की जाए SSN की तो यकीन मानिए कि इस समय हमारे पास एक भी नहीं है। एक थी जो हमने रशिया से लीज पर ली थी INS चक्रा, जो कि लीज पूरी हो जाने की वजह से हमने उसे वापस लौटा दी। और मैं आपको बता दूं कि लीज पर लेने के लिए भी हमें बिलियंस ऑफ डॉलर्स पे करने पड़ते हैं। कुल मिलाकर इस समय हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसी परिस्थिति में भारत कोशिशों में लगा है कि कहीं ना कहीं से SSN की व्यवस्था हो जाए। हालांकि SSN की टेक्नोलॉजी हम लोग खुद भी डेवलप कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसमें काफ़ी समय और काफ़ी पैसा खर्च हो सकता है। ऐसी परिस्थिति में सबसे बेस्ट ये होगा कि जो ऑलरेडी SSN की टेक्नोलॉजी को डेवलप कर चुके हैं, इन्हीं के साथ टाई अप करके इसे भारत में ही स्वदेशी लेवल पर डेवलप किया जाए और उसकी पूरी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की जाए। इसी के साथ साथ फाइटर जेट के इंजन की बात की जाए तो ये भी भारत की पहली प्राथमिकता होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग अलग अलग और बहुत हाईटेक टाइप के फाइटर एयरक्राफ्ट बना रहे हैं। लेकिन आप जानते हैं कि इसके लिए हमें इंजन की रिक्वायरमेंट है। 110 किलो न्यूटन का एक next generation high thrust engine हमारे पास हो, इसकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता है। ऐसा इंजन जो कि हम लोग हमारे एम का फाइटर एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल कर सके, जो कि एक 5.5 का स्टेल्थ एयरक्राफ्ट होगा। इसी के साथ साथ हमारे दूसरे और अन्य कई प्रोजेक्ट हैं, तेजस मार्क टू है, टेड बी एफ है, आने वाले समय में ओरका वगैरह है। इन सब के लिए भी हमें भारी भरकम क्वांटिटी में फाइटर जेट के इंजन चाहिए और ऐसे जो कि हमारे खुद के द्वारा बनाए गए हों। तो इन सब के लिए बातचीत चल रही है। अगर फाइटर जेट के इंजन की बात की जाए तो इसके लिए दो प्रमुख दावेदार हैं, ब्रिटेन की रॉल्स रॉयस और फ्रांस की सैफरॉन। इन्हीं दो में से किसी एक पार्टी के साथ मिलकर भारत का डीआरडीओ इंजन डेवलपमेंट करेगा। इंजन डेवलपमेंट के लिए जितनी भी फैसिलिटीज़ चाहिए, इंजन डेवलपमेंट हो जाने के बाद जो टेस्टिंग फैसिलिटीज़ चाहिए, इसके लिए डीआरडीओ ने प्रयास शुरू कर दिए हैं और उनका सेटअप किया जा रहा है। मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में आपको बताया भी था इन सबको लेकर। अभी दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारे विदेश मंत्री s jaishankar सर फ्रांस की यात्रा पर गए हुए हैं। दरअसल वो तीन दिवसीय यात्रा पर यूरोप गए हैं और कल सोमवार को ही वो जर्मनी की यात्रा करके फ्रांस पहुंचे हैं। फ्रांस पहुंचने के बाद उन्होंने फ्रांस की डिफेंस मिनिस्टर फ्लोरेंस पार्ली के साथ बातचीत भी की। इसी के साथ साथ उन्होंने वहां पर मौजूद न्यूजीलैंड की विदेश मंत्री और अपनी काउंटर पार्ट के साथ भी बातचीत की। उन सबसे बातचीत करने के बाद सर ने ट्वीट भी करके बताया। लेकिन यहाँ पर विषय ये नहीं है, विषय है बराकुडा क्लास की सबमरीन यानी SSN के टेक्नोलॉजी और साथ ही साथ Jet Engine की टेक्नोलॉजी जो कि इस समय हमें चाहिए।
अब दोस्तों आपको याद होगा मैंने अपनी पिछली एक वीडियो में आपको बताया था कि अप्रैल 2022 में फ्रांस के अंदर होने वाला है इलेक्शन, और इस समय आप जानते हैं कि फ्रांस की एक डील ऑस्ट्रेलिया के साथ कैंसिल हो गई SSN को लेकर, जिसके बाद फ्रांस को अच्छा खासा नुकसान भी हुआ था। और फ्रांस के अंदर इस समय मौजूद macron गवर्नमेंट काफ़ी हद तक बैकफुट पर भी है इस मुद्दे को लेकर, क्योंकि आप जानते हैं कि फ्रांस जैसे डेवलप कंट्री ये बिजली, पानी, सड़क के मुद्दों पर इलेक्शन नहीं लड़ते, बल्कि इसी तरह के फॉरेन अफेयर से रिलेटेड चीज़ों को लेकर ये लोग मुद्दा बनाते हैं इलेक्शन में। और ऐसी परिस्थिति में इतना बड़ा घाटा macron गवर्नमेंट के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक साबित हो सकता है इलेक्शन में। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर भारत के पास बार्गेन करने का बहुत अच्छा मौका है, यानी फ्रांस जो इस समय मजबूर है, ऐसी परिस्थिति में हम लोग पैसों वगैरह को लेकर हमारी शर्तें बड़ी आसानी से मनवा सकते हैं। अभी s जयशंकर सर गए हैं, तो मैं आपको बता दूं कि s जयशंकर जी भी Jet Engine की टेक्नोलॉजी को लेकर, उसके ज्वाइंट वेंचर को लेकर और साथ ही साथ SSN के ज्वाइंट वेंचर को लेकर कोई अहम बातचीत करने वाले हैं। हो सकता है कि इसी महीने या फिर मार्च मंथ में इस बात का अनाउंसमेंट कर दिया जाए कि भारत और फ्रांस मिलकर आने वाले समय में किस तरह के डिफेंस स्टेप उठाते हैं। हो सकता है यहाँ पर SSN की डील को लेकर जो ज़्यादा दिखाई दे रहा है, कोई ना कोई समझौता भारत और फ्रांस के बीच में हो जाए और उसका अनाउंसमेंट भी हो जाए। तो कहीं ना कहीं संभावनाएं दिखाई दे रही है कि Jet Engine, SSN की टेक्नोलॉजी और साथ ही साथ रफाल्स को लेकर कोई ना कोई बड़ी डील या इससे संबंधित कोई अनाउंसमेंट हम लोग सुन सकते हैं आने वाले कुछ ही समय में, अप्रैल से पहले, इलेक्शन से पहले। अब इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या मानना है? आपको क्या लगता है इलेक्शन से पहले कौन सी डील फाइनलाइज हो सकती है, Jet Engine की, SSN की या फिर एडिशनल रफाल्स की? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।